नमस्ते पेरेंट, मैं अशोक भैया आपके सामने आया हूँ। ये वीडियो के माध्यम से मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, पहला जो स्लाइड है डीबीटी के बारे में। जी हाँ, जो हमारे पुराने पेरेंट है इसको जानते हैं और जो नए पेरेंट हैं वो शायद नहीं जानते होंगे। एक आसान भाषा में कहे तो आपको स्कूल की तरफ से सूचना दी जाती है कि बच्चों को आप यूनिफॉर्म, सॉक्स, शूज़, बैग या रेनकोट आपको लेना है और उसका बिल और बैंक अकाउंट आपको स्कूल में जमा करना है। उसके बाद वो डिटेल्स NMMC के पास जाता है और उसके बाद पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपके अकाउंट में डायरेक्ट पैसा आता है। तो एक बार फिर से जो हमारे नए पेरेंट है और पुराने पेरेंट वो दोनों के लिए एक्सप्लेन करता हूँ डीबीटी क्या है। अगर डीबीटी के बारे में हम बात करें तो डीबीटी यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। तो बेनिफिट वो इन टर्म ऑफ कैश, यानी जो आपने बिल्स जमा किए हैं उसका अमाउंट आपके बैंक में डायरेक्टली ट्रांसफ़र होता है गवर्नमेंट की तरफ से। तो ये इनिशिएटिव गवर्नमेंट ने शुरू किया था फर्स्ट जनवरी 2013 में। तो हम यानी स्कूल आपको ये सूचना देते हैं कि जब हमारे पास कोई सर्कुलर आता है NMMC का या गवर्नमेंट का, उसके बेसिस पे तो देखते हैं कि स्कूल की तरफ कौन सा सर्कुलर आया था NMMC का। तो ये आपके स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो, NMMC का ये डीबीटी के लिए सर्कुलर आया था। इस पे डेट है 10 जून 2022। ये डेट आपको ध्यान में रखनी है। सबसे इम्पोर्टेंट बात, यहाँ पे दो सेक्शंस है, दो पार्ट है। एक तो पूर्व प्राथमिक यानी नर्सरी, जूनियर, सीनियर यानी प्री प्राइमरी सेक्शन, और दूसरा है यहाँ पे प्राइमरी यानी पहली से लेके पाँचवीं तक, यानी अपना जो स्कूल है वो पाँचवीं कक्षा तक है। तो गवर्नमेंट ने बोला है कि स्कूल को आप पेरेंट को ये इंफॉर्मेशन दीजिए कि उनको कुछ सामान लेना है बच्चों के लिए और उसके बिल्स और बैंक अकाउंट डिटेल्स स्कूल के पास जमा करने हैं। तो वो क्या सामान लेना है आपको एक उदाहरण के लिए देखते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, यहाँ पे पहला जो आपको आइटम या सामान लेना है वो ऑल सीज़न बूट या शूज़। इसका एक जोड़ी ये मैं प्री प्राइमरी की बात कर रहा हूँ, यानी नर्सरी, जूनियर, सीनियर। तो इसका क्वांटिटी कितना लेना है आपको? एक पेयर। और ये जो है आ, सामान आपको लेना है शैक्षणिक साल 2022-23, यानी ये साल के लिए। हमारे जो पुराने पेरेंट हैं उन्होंने लास्ट टाइम साल 2020-21 और बाई और 21-22 यानी दो साल के लिए आपने वो बिल जमा किए हुए हैं और वो NMMC के साथ प्रोसेस में है। तो अभी आपको सामान लेना है 2022-23 ये एकेडमिक ईयर के लिए। तो ऑल सीज़न बूट यानी शूज़ एक पेयर आपको लेनी है, उसकी कीमत कितनी होनी चाहिए? तीन सौ अट्ठावन रुपये। ध्यान रखिए, जो भी आप आइटम्स लोगे उसकी कीमत यहाँ पे दी गई उससे ज़्यादा होगी तो चलेगी, बट इससे कम न नहीं होनी चाहिए। अगर इससे कम होती है तो ये आपका नुकसान होगा। तो यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हो, यहाँ पे अलग-अलग आइटम्स दिए हैं, सॉक्स, स्कूल बैग, रेनकोट और आगे इनकी कीमत दी है और कितनी क्वांटिटी आपको लेनी है। तो ये हो गया प्री प्राइमरी के लिए। वैसे ही आप नीचे देखोगे को पहला ही आइटम है नोटबुक। स्कूल की तरफ से, NMMC की तरफ से आपको टेक्स्ट बुक दिए गए हैं और क्लास टीचर ने आपको बोला होगा कि आपको नोटबुक लेनी है। अगर आपने उसके बिल्स संभाल के रखे होंगे तो कृपया वो आप बिल स्टोर कीजिए। दूसरा क्वेश्चन आपका ये हो सकता है कि हमने पहले लिए थे बिल, अगर आपको पॉसिबल है तो आप ये 10 जून 2022 के बा-, बाद के बिल आप जमा कीजिए। और जैसे हम देख रहे हैं प्राथमिक यानी पहली से पाँचवीं के बच्चों के लिए यहाँ पे नंबर ऑफ आइटम्स दिए गए हैं। टेक्स्ट बुक तो आपको स्कूल की तरफ से दिए हैं। दूसरा आइटम है यहाँ पे नोटबुक और उसके साथ है shoes, socks, PT shoes, PT socks, bag और रेनकोट। यहाँ पे क्वांटिटी दी है। और उदाहरण के लिए देखें कि ऑल सीजन बूट पहली का जो बच्चा है उसके लिए वो बूट की या शूज़ की प्राइस क्या होगी? तीन सौ चौहत्तर रुपये यानी थ्री सेवन फोर रुपीज़। इससे ज़्यादा होगी तो चलेगी, बट इससे कम प्राइस नहीं होनी चाहिए। और आगे आप देखोगे हर ग्रेड के लिए, जैसे पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, हर ग्रेड के लिए अलग-अलग प्राइस है, यानी ये प्राइस बढ़ती जा रही है। अलग-अलग आइटम के लिए अलग-अलग प्राइस है, तो यही प्राइस के हिसाब से आपको आइटम्स लेने हैं। तो ये जो सर्कुलर है आपको आ, हमारे स्कूल के ग्रुप पे भेजा जाएगा, तो आप ये बाद में डिटेल पढ़ सकते हैं। और इसको मैं आसान करके आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको इसे समझने में आसानी हो।
दूसरा इम्पोर्टेंट बात, आप जब भी ये आइटम्स लोगे या जो भी आप पूरा सामान लोगे तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपको बिल मिलेगा शॉपकीपर से, दुकानदार से, ये जीएसटी बिल ही होना चाहिए। उसका डेट वो सर्कुलर के बाद की होनी चाहिए, जो NMMC से सर्कुलर आया है दस छः दो हज़ार बाईस का। बच्चे के नाम पे बिल होना चाहिए, जो आप शॉपकीपर अमाउंट उस पर लिख रहा है वो पूरा क्लियर होना चाहिए, ओवर राइटिंग या डबल लिखावट ना हो, वो क्लियर दिखना चाहिए। उसका जो भी टोटल है वो सही से होना चाहिए, बिल पे बच्चे का नाम होना चाहिए, उसका ग्रेड होगा तो बहुत अच्छी बात है, डबल बिल या डुप्लीकेट बिल नहीं होना चाहिए। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। ध्यान रखिए ये जीएसटी बिल ही होना चाहिए। दूसरा इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है बैंक अकाउंट। तो बैंक अकाउंट के लिए जिस पेरेंट का बैंक बैंक अकाउंट अपने बच्चों के साथ जॉइंट ऑलरेडी ओपन है वो ठीक है, बट जिन्होंने अब तक जॉइंट अकाउंट नहीं ओपन किया है बच्चों के साथ, तो कोई भी मम्मी या पापा दोनों में से किसी एक के साथ बच्चा जॉइंट अकाउंट ओपन कर सकता है। ध्यान रखिए ये अकाउंट आपको नेशनल बैंक में ही ओपन करना है। बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए आपको अगर स्कूल की तरफ से बोनाफाइड की ज़रूरत है तो आप स्कूल में एप्लीकेशन दीजिए, अर्जी दीजिए, स्कूल आपको बोनाफाइड दे देगा। और ये जो दो डॉक्यूमेंट है, एक तो जीएसटी बिल, उस पर क्या लिखना है मैंने आपको बताया है, और वैसे ही बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट का डिटेल जब आप स्कूल में जमा करोगे तो उसका पासबुक का जेरोक्स क्लियर होना चाहिए। जेरोक्स पे आपको बच्चे का नाम, ग्रेड, डिवीज़न, कॉन्टैक्ट नंबर और डेट मेंशन होनी चाहिए। ये सब क्लियर होना चाहिए, आप इस बात को ध्यान में रखिए। तो ये दोनों डॉक्यूमेंट, जीएसटी बिल और बैंक अकाउंट डिटेल आपको आ, क्लास टीचर के पास देना है, अपने बच्चों के क्लास टीचर के पास देना है। और ध्यान रखिए कि आ, आप ये डॉक्यूमेंट्स जब आप कलेक्ट करोगे या फिर आपको कुछ दिक्कत है तो आप अपने क्लास टीचर के साथ भी बात कर सकते हैं। दूसरा, बैंक अकाउंट में एक और बात ऐड करता हूँ कि अगर हो सकता है कि किसी के पास पासबुक ना हो तो आप चेक बुक का भी जेरोक्स दे सकते हैं, बट ध्यान रखिए ये चीज़ भी उसमें मेंशन होनी चाहिए, जैसे कि बच्चे का नाम, ग्रेड, डिवीज़न, कॉन्टैक्ट नंबर और ये दोनों डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। जो आ, हमारे आ, पुराने पेरेंट है या फिर जिन्होंने पहले डॉक्यूमेंट या बैंक अकाउंट ओपन किया है, तो ध्यान रखिए कि ये अकाउंट जो आपने खोला है ये चालू है या नहीं है। हो सकता है कि आपने दो साल पहले अकाउंट खोला है और वो डॉर्मेंट में चला गया, तो प्लीज़ आप उसको केवाईसी अपना अपडेट कीजिए बैंक के पास ताकि वो अकाउंट एक्टिव हो जाए। ऐसा ना हो कि NMMC या गवर्नमेंट आपके अकाउंट में पैसा भेजे और ये आपका अकाउंट बंद होने के कारण या एक्टिव न होने के कारण, चालू न होने के कारण आपके अकाउंट में पैसा पहुँचे नहीं, तो आपका केवाईसी ज़रूर अपडेट कीजिए। फिर से एक बार दोहराता हूँ, चेक लिस्ट, जीएसटी बिल, उस पर क्या चीज़ें होनी चाहिए, नाम बच्चे का, डेट, अमाउंट प्रॉपर होनी चाहिए, डबल लिखावट ना हो, क्लियर हो। और दूसरा डॉक्यूमेंट है बैंक अकाउंट डिटेल, पासबुक का पहला जेरॉक्स, पहले पेज की जेरॉक्स या फिर चेकबुक की जेरॉक्स, उस पर आपको बच्चे का नाम, कॉन्टैक्ट डिटेल यानी मोबाइल नंबर, ग्रेड, डिवीजन और दोनों डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। और ये सभी डॉक्यूमेंट आप अपने क्लास टीचर के पास जमा करोगे। इसका डेट और जो समय है आपको जमा करने का वो मैसेज में आपको मिल जाएगा। Thank you.